प्रिये विद्यार्तियों आजम मानो भूगोल के सिद्धान्त पढ़ेंगे मानो भूगोल के तथ्यों के उत्पत्ति, उनके आपसी सम्मन तथा मानो के वातावन के संपर्क का यह अध्यन कुछ नियमों पर आधारित होता है इन नियमों को इमाना भूगूल के सिद्धान्त कहा जाता है जो निम लिखित है पहला किरिया सीलता या परिवर्तन का सिद्धान्त दूसरा पार्थविक एकता का सिद्धान्त तीसरा वातावन समायुजन का सिद्धान्त अब हम पहला सिद्धान्त किरिया सीलता या परिवर प्रत्वी के जड़िया चेतन इतने भी तत्वें यह सभी परिवर्तन सील हैं सांस्कृतिक वातावन भूतिक वातावन इनमें भी नित परिवर्तन होता परिवर्तन प्रकर्ति का नियम है चेंज इस दा रूल ओफ नेचर प्रोफिसर ग्रूंज महोदे के अंसार हमारे चार ओर जितनी वस्तुएं वे सभी परिवर्तन सील हैं उनका आकार या मात्रा रूप अथ्वा गुन बदलता रहता है वास्तव में कोई भी वस्तु सदे वि से हर चंड परिवर्तन होते रहते हैं इनी की गतियों से दिन रात का बनना मोसम परिवर्तन रित्मों का निर्मान तापमान की पेटियों का निर्मान वायुदाव की पेटियों का निर्मान यह होता रहता है प्रत्वी के तल पर हर समय परिवर्तन करने वाली सक्तियां निम प्लिकित्षय परकार के होति हैं पहली प्रत्वी के सोर समन्द, दूसरी प्रत्वी की विवर्तनिक शक्तियां, थर्ड शोरिय सक्ति, फार्थ गुर्तवा कर्शन सक्ति, फेफ्ट जैविक सक्तियां और शिक्स्त मानव सक्तियां पहली प्रत्वी के सोर सम्मन्द प्रत्वी हमारे सोर मंडल में एक ग्रह है जो अपने अक्स पर भर्बन करने के साथ साथ सूरी के चारोर अपनी कक्स पर परिभर्बन भी करता है इन सोर समंदों के कारण ही प्रत्वी पर दिन रात बनते हैं, रित्वे उत्पन होती हैं, तब कोई पेटियों का निर्मान होता है, वायुदाब की पेटियों का निर्मान होता रहता है, वर्षा होना, बादल बनना, ओले गिरना, ये सभी क्रियां प्रत्वी के सोर समंद से ह कि दूसरा कि प्रत्वी की विवर्त्निक सकतियां civ कि fry विवक्त की दूआरा दो परकार के परिवर्तन होते एक की के परिवर्तन अत्यनत्य धिंबीक गति से होते हैं जिनका परभाव धिरे धिरे दिखता जैसे बच्च में उधान सुरूप बता हूं आपको गड़ी में तीन सुई हैं एक सेकंड की सुई एक मिनट की सुई और एक घंटे वाली सुई तो आप जो घंटे वाली सुई है उसका जो परिवर्तन देखोगे उससे जो चेंज जो को बहुत धीरे मैसूस होगा आपको बहुत जिस प्रकार बनस्पति छोटा खोदा हुगा बाद में धीरी-दीरे व्रक्ष बना आपने जैसे श्वयम जनम लिया एक बच्चे ग्रूप में धीरी-दीरे आपका विकास हो रहा है इसी तरह परवर्तों का निर्मान हो रहा है मैदानों का निर्मान हो रहा है यह जो परिवर्तन होते हैं इन्हें दीरका में दिखाई देता है इसमें और भी उधान ले सकते हैं जैसे किसी प्रदेश का उपर उठाना नीचे दसना दूसरे प्रकार के परिवर्तन अत्यन्त अलबकालिक या आक्समिक या चनिक होते हैं जिने चन भर में उनका परिवर्तन दिखलाई देता है जैसे अपन अभी सभी यहां बैटें अभी भूकम्प के जटके आजें ज्वाला मुखी का उद्गार हो जाए तो अपने को पता भी नहीं चलता है चन भर में बहुत बड़ी विनास लिला खड़ी हो जाती है इसके कितने और भी उधान दे सकते हैं जिसे भूकम्प है ज्वाला मुखी स्पोट है भूस्कलन है एवलांस है यह परिवर्तन बहुत तिवर्गती से होते हैं और यह सबसे ज़्यादा विनास कारी भी होते है तीसरा सोर्य सक्ति सूर्य की सक्ति अत्वा सूर्य ताप से बहाई यह सक्ति अत्वन होते हैं जो भूत्तल को परिवर्तन करती रहती हैं इनके द्वारा भूत्तल पर अनेकों अनेक परिवर्तन होते रहते हैं सूर्य के द्वाराई वाई मंडल के ताप और हवा का भार बदलता रहता है परकास और गर्मी ओस और पाला तुसार और हि औरना आंध्यां और तूफान ये सभी सूरी की सक्ति के दराएं उतपन होते हैं आप पता है सूरीय से ही सूरे azht होने तक अब कितने परिवर्तन देखते रहते हूं कि इसके आलवा वर्षा और सूखा दिन और रात कि रिथ्मों का परिवर्तन और जलवायों के परिवर्तन सब सूर्य की सक्ति द्वाराई होते हैं सूर्य की सक्ति द्वाराई वनस्पति उगती है उसका विकास होता है पस्वों को जीवन सक्ति मिलती है यह सब सूर्य के ही कारण है फौर्द गुर्त्वाकर्शन सक्ति प्रत्वी के केंदर में गुर्त्वाकर्शन सक्ति है जो प्रतेग पधार्थ को अपनी और खीचती है इसके कारण ही समस्त पिंडों का संतुलन बना रहता है गुर्तवा करशर सक्ति के कारण ही इस नचक्त्र में आकास में जो जितने के लिए आकशिजन वायव क्या आउ सकता होती है और इस आकशिजन वायव को खीच कर प्रत्थ्यूतल के समीफ लाया जाता है सूर्य की सकत्ती दूरा जो भूतल पर अच्विन में ताौथपन होती है है उसको यह गुर्टवाकन सक्ति ही नियमिता में बदलती है जैविक सक्तियां जैविक सक्तियों में इन्होंने दोनूं वनस्पति जगत और जीव जन्तुवर्ग दोनूं को इसम्मलित किया है इनके दुआरा भी भूतल पर हर समय परिवर्तन होते रहते हैं वनस्पति सैलों को आवरण परदान करती है जिससे आपरदन कम होता है लेकिन कई दफ़ा वनस्पति की जड़ो द्वाराई सैलों को विदीन करी जाती है खंडित करी जाती है जिससे आपरदन बढ़ जाता है वनस्पतियों से ही उनकी पत्तियां जो गिर करके सडगल जाते हैं जिससे हुमस बनता है जो पेड़ को धोंके उत्पत्तियों विकास में बहुत बड़ी सायक होती है जीव जमती भी अपने निवास के लिए इस भूतल पर अनेक परिवर्तन करते रहते हैं जितने भी बिलकारी जीव हैं कि सभी अपना आवास बना करके जमिन को खोदते हैं गड़े बनाते हैं बिल बनाते हैं इसी परकार से कीड़े मकोड़े भूतल पर रहने के लिए अनेक द्वारा वनस्पति जगत तो जैव जगत द्वारा इस भूम अंडल पर नित्य प्रती परिवर्थन अपन देख सकते हैं वनस्पतियों का छरण भी करता है कई वर एनियंत्रित पशुचारण भी वनस्पति जगत को भूत भारी हानी पहुंचाता है उससे भूम बना भू पर चटाएं पंजोर पर जाती हैं विदीन हो जाती हैं ज़से अपर्धन करता है चटा है मानव उसकती है मानव ने जब से हि जन्म लिया है यह इस भोतल पर अनेक अनेक परिवर्थन करता है मन्युस्भी भूतक पर परिवर्तन करता रहता है, कहीं पर यह वन्यों को काट काट कर खेत बना लेता है, कहीं पर जंगलों को साफ करकर करके खेत बना लेता है, कहीं पहाडों पर सीडी दार खेत बना करके सिकरता है, कहीं पर नहरों का निर्मान करके सड़कों का निर्मान करके सुरंगे बना लेता है पहाडों में से कहीं पर एक खानों से खनीज निकालता है कहीं पर समुद्र से मचली पकड़ता है और अन्यकों परकार के सांस्कृतिक बुदश बनाकर भूतल पर परिवर्तन करता रहता है आप स्वेम देख रहे हैं आपके सामने जो द्रस दीख रहे हैं अपनी पॉलेज का निर्मान है होस्पिटल का निर्मान है सड़क का निर्मान है यह नगरों का विकास है वायवयानों का निर्मान है जितने भी आपको सामने यह द्रस दीख रहे हैं जो विजीबल हैं यह सब मानव द्वारा ही बनाए गए हैं तो मानव तो जब से जनमलिया आदी मानव से लगा करके